तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं bol ki mol. तो चलिए शुरू करते हैं। एक बार की बात है, एक आदमी अपने चारों पुत्रों के साथ लंबी यात्रा से लौट रहा था। उनके पास खाने पीने की सारी वस्तुएं समाप्त हो चुकी थी। भूखे रहने की नौबत आ गई। वे एक पेड़ के नीचे रुक गए। तभी एक व्यापारी उधर से गुजरा। वह बैलगाड़ी में खाने पीने का सामान लादकर बेचने के लिए मेला जा रहा था। पिता ने अपने पुत्रों से कहा, जाओ व्यापारी से मांगो, शायद कुछ खाने को मिल जाए। पहले पुत्र ने व्यापारी को हाँक देकर कहा, अरे ओ व्यापारी, इतना माल लिए जा रहा है, थोड़ा मुझे दे दे, भूख लगी है। व्यापारी ने सोचा, बड़ा मूर्ख है यह, दूसरों से मांगते हुए मीठी बोली भी नहीं निकालता। कठोर वाणी के कारण उसे एक सूखा पकवान देकर व्यापारी आगे बढ़ गया। तभी दूसरा पुत्र तेजी से व्यापारी की ओर बढ़ा। उसके निकट पहुंचकर बोला, भाई साहब प्रणाम, क्या छोटे भाई को खाने के लिए कुछ नहीं देंगे? व्यापारी ने सोचा, इसने मुझे भाई कहा है, छोटे भाई को कुछ देना चाहिए। यह सोचकर उसने एक दोने में से कुछ मिठाइयाँ दे दी। थोड़ी देर में तीसरा पुत्र व्यापारी के पास पहुंच गया। उसने कहा, महाशय, आप मेरे आदरणीय पिता तुल्य हैं, मुझे कुछ खाने को दें। व्यापारी ने सोचा, यह बड़े आदर से मुझे अपने पिता के समान मान रहा है। उसने मिठाइयाँ भरकर दो दोने उसे दे दिए।
अंत में चौथा पुत्र पहुंच गया। उसने कहा, कहो मित्र, इस संकट की घड़ी में अब तुम ही सहारा हो, क्या तुम मुझे भूखा ही रखोगे? व्यापारी ने सोचा, मित्र पर लोग सब कुछ न्योछावर कर देते हैं, फिर यह मित्र संकट में है, इसकी सहायता करना मेरा कर्तव्य है। यह सोचकर वह बोला, मित्र, यह गाड़ी तुम्हारी रही, इसमें लदी सारी मिठाइयाँ और पकवान तुम्हारे लिए हाजिर है, कहो कहाँ पहुँचा दूं? व्यापारी गाड़ी लेकर उसके पिता के निकट पहुंच गया। वहां पिता के सभी पुत्र खड़े थे। पिता ने कहा, bol ki mol क्या होता है समझो। मीठे बोल बोलकर ही जीवन सुखद बनाओ। तो यहाँ पे कुछ शब्दों के अर्थ दिए गए हैं, तो चलिए इसको पढ़ लेते हैं। बोल, बोल मीन्स बोली। पिता तुल्य, पिता तुल्य मतलब पिता के समान। सुखद, सुख देने वाला। वाणी, वाणी मतलब बोली या बात। नौबत, नौबत मतलब स्थिति या हालात। आदरणीय, आदरणीय मतलब आदर के योग। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching video.